जो भी डिसीजन आएगा आगे की लड़ाई के लिए हम लोग तैयार है हम लोग प्राइबेटेजिशन के खिलाफ पुर्जोर अवाज उठाएंगे क्योंकि आरत वर्ष में एक लेसराइट पैंक का बहुत ही अहम गौल है सरकार आप देख रहे निज़ फषनिशन और मैं हूँ आपके साथ रुची का राज सरकार के दुवरा जिस तरीके से बैंकों को नीजी करन किया जा रहा है उसको लेकर के एकबार फार से बैंक कर्म्यों का गुस्अ सरकार के खिलाफ दिखा आपको बता दे कि बैंक कर्मियों ने हर्ताल करने का मन बना लिया है 15 और 16 मार्च को उन्होंने साफ तोर से कहा है कि 10 लाख बैंक कर्मी हर्ताल करेंगे जिस तरह से सरकार बैंकों को नीजी करने की तयारी कर रही है और कुछ बैंकों को नीजी कर भी चुकी है उसको ले करके हम लोगों को दिक्कते हो रही है और आगे रोजगार में भी इसका खासा असर पढ़ने वाला है आये हम आपको इस खबर की जानकारी विस्तार से देते हैं आपको इस खबर की जानकारी विस्तार से देते हैं इस खबर की जानकारी विनोथ शर्मा ने बताया है कि केंद्र दुवारा बैंकों के नीजी करन के खलाफ विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है इसके अलावा पंद्रा और सोला मार्च को देश भर के दस लाग करमचारी अधिकारी हर्ताल पर रहेंगे वर्तमान में केंद्र सरकार तीन बैंकों को नीजी हातों में बेचने को लेकर घोशना कर दी है वहीं इसके अलावा रेल बीमा एर इंडिया जैसे शेत्र को भी नीजी हातों में सौपने जा रही है इस तरह से बैंकों के राश्ट्रे करन का उद्देश खत्रे में पर गया है और आज आप उसको प्रेविटाइज करके वो पहुंच खतम करने यानि जन्म बिरोधी नीती के तहट आपका जो काम है उसका हम लोग समर्तन नहीं करते है अपने परके दिए बिरोध कुमार मिश्रा इलावा बैंक ऑपिसार रेसेसेशन का जोनल सेक्रेटी के रहा है जैसे चोटे-चोटे लाब और चोटे उद्योग के लिए मिलने वाले रिन समाप्थ हो जाएंगे उन्होंने यावी सवाल क्या है कि जीरो बैलेंस खाता रखने जैसी सुभधाएं और उनके जरीये मिलने वाली सुभधाएं क्या नीजी बैंक देंगी नीजी करन का सिधा प्रभव या होगा कि सीधे, सीधे गरामीन साखाएं बंद होती जाएंगे और गरामीन जंता प्रभवा बिथूंगी युगा के रोजगार जमा पूझी की सुरक्षाप बैंकों के जरीये मिलने वाली सरकारी सुविधाएं खत्रे में परेंगी और इनसे देश के कार्य विवस्था पर प्रभाव नहीं पड़ेगा इनी सब बातों के वरोध में 15 और 16 मार्च को 10 लाग बैंक कर्मी हरताल पर रहेंगे जड़ा है